दोस्तों, अगर आप Data entry का काम करना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि आप बहुत सारे रिकॉर्ड को लिखना चाहते हैं। हमने इस वीडियो में आपको बताया है कि कैसे Data entry का काम किया जाता है, Data entry के लिए हमें कौन-कौन से सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ती है और हम एक्सेल में Data entry का काम कैसे करते हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक जरूर देखिए। दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको सबसे पहले बताऊँ कि एक्सेल कैसे ओपन किया जाता है। एक्सेल ओपन करने के लिए सिंपल आपको यहाँ पे विंडो प्लस आर बटन को प्रेस करना पड़ेगा, या फिर आप यहाँ पे देखिए ये सर्च का बटन है, यानी कि जो भी आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं स्टार्ट पे आप जाएंगे तो यहाँ आपको सर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसमें आप एक्सेल सर्च करेंगे। एक्सेल सर्च करते ही आपके सामने यहाँ पे एक्सेल का आइकन देखने को मिल जाता है। इस पे आप जैसे क्लिक करेंगे एक्सेल ओपन हो जाएगा। इस एक्सेल फाइल के अंदर आपको यहाँ पे काम करना है। यहाँ पे जैसे एक्सेल ओपन हो जाता है तो आपको यहाँ बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ एम एस एक्सेल में कॉलम की बात करें तो टोटल कॉलम 16,000 से भी ज़्यादा है और मैं यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ। देखिए डब्ल्यू के बाद यहाँ आगे मैं इसको एरो बटन यूज़ करके आगे ले जाऊँ तो आप देख सकते हैं जेड के बाद अगेन यहाँ अल्फ़ाबेट यूज़ हो रहा है, A A A B B A C, इस तरह से अलग-अलग कॉलम के नेम ऑटोमेटिक लिखे हुए आ रहे हैं। और ये कॉलम, लास्ट कॉलम का नाम होगा एक्स एफ डी। जो मैं कंट्रोल के साथ राइट एरो को क्लिक करूंगा तो मेरे को लास्ट कॉलम का नाम दिखाएगा। इसमें लिखा आ रहा है एक्स एफ डी और ये कॉलम टोटल जो है सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, यानी कि अगर 16,384 लिखूं तो ये टोटल कॉलम का नंबर होगा। यानी कि स्टार्टिंग कहाँ से हो रहा था, ए से, एंड कहाँ हो रहा है, एक्स एफ डी। अगर टोटल कॉलम को काउंट करेंगे तो 16,000 करीबन आपको देखने को मिलते हैं। ओके, सो यहाँ आपको फिर से बैक जाना है, कंट्रोल के साथ लेफ्ट एरो का यूज करें तो यहाँ पे आप देखेंगे फिर से फर्स्ट सेल में आ गए। एंड then यहाँ पे मैं आपको बताऊं ये 1 2 3 4 लिखा हुआ आ रहा है और इसको हम बोलते हैं रोज। ठीक है, अगर हम ये 1 पे क्लिक करते हैं तो ये कंप्लीट यहाँ हॉरिजॉन्टल में सेलेक्ट हो रहा है, आप देख रहे हैं सेलेक्ट हो चुका है। इसको हम बोलेंगे फर्स्ट रो। एंड then अगर मैं यहाँ क्लिक करूं तो आप देखेंगे 7 के सभी जो सेल है सेलेक्ट हो गए, इसको बोलेंगे 7 रो। सो अलग-अलग रो भी हैं और टोटल रोज कितने हैं आपको बता दूं तो ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six. अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो उसके लिए कंट्रोल के साथ डाउन एरो का यूज करूंगा मैं। तो जैसे कंट्रोल डाउन एरो का यूज करते हैं तो आप देखेंगे लास्ट रो पे पहुंच जाते हैं। इस लास्ट रो का नाम क्या है, ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six.
सो ये बेसिक नॉलेज था जो कि आपको एक्सेल में होनी ही चाहिए। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे और क्लियर कर देना चाहूँगा कि देखिए यहाँ सबसे टॉप में ये जो बॉक्स बना हुआ रहा छोटा सा, इसको बोलते हैं नेम बॉक्स, और यहाँ पे बहुत बड़ा बॉक्स आ रहा है, देख रहे हैं, इसको बोलते हैं फॉर्मूला बार, ठीक है। और ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है जब आप किसी फॉर्मूला को टाइप करते हैं या कोई काम करते हैं, तो यहाँ पे नेम बॉक्स और फॉर्मूला बॉक्स बहुत काम का है और जो आपको ये चीज़ पता होना ज़रूरी है। सो यहाँ आपको नीचे में मैं दिखा दूँ, हर एक सेल यानी कि जो बॉक्स आपको दिखता है ना, इस बॉक्स को हम सेल बोलते हैं। अब सेल क्यों बोलते हैं मैं आपको ये बता दूँ कि किसी भी बॉक्स पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ कॉलम का नेम हाईलाइट होता है और यहाँ पे रो का नेम हाईलाइट होता है। इसका मतलब है इस सेल का यानी कि इस बॉक्स का नाम क्या हुआ, सी सिक्स, और इसका नाम नेम बॉक्स के अंदर दिखता है जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा है। आप देख सकते हैं सी सिक्स, और यहाँ पे फॉर्मूला बार पे कुछ भी दिखता नहीं है क्योंकि इस सेल में कुछ लिखा गया ही नहीं है। और अगर आप यहाँ पे कुछ लिखते हैं ना तो फॉर्मूला बार पे भी दिखेगा। जैसे कि मैं लिखता हूँ यहाँ पे 34, तो आप देख सकते हैं 34 यहाँ लिखा गया। एक काम और मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि फॉर्मूला बार कितना ज़्यादा हमें यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग इंफॉर्मेशन देता है। जैसे कि अगर आप मान लो बहुत सारे नंबर्स हैं, जब आप किसी भी एक्सेल सीट पे काम करते हैं तो उसका कैलकुलेशन भी आपको करना होता है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा कैलकुलेशन करता हूँ। मान लो कि मुझे इन दो नंबर का सम करना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, इज इक्वल टू, सबसे पहले एक्सेल में जब भी काम करते हैं, कोई कैलकुलेशन करते हैं, तो उसके लिए आपको सबसे पहले इज इक्वल टू देना पड़ता है। एंड उसके बाद आप जो भी काम करना चाहें, जो भी फॉर्मूला या फिर जो भी कैलकुलेशन करना चाहें वो आप करेंगे तो आपका वो कैलकुलेशन होगा। फिलहाल मैं यहाँ इज इक्वल टू देकर इस नंबर का सिलेक्शन लेता हूँ, तो आप देखते हैं कि इस सेल का जो नाम है वो यहाँ लिखा हुआ आ गया। यहाँ पे आपको प्लस करना है और इस नंबर का भी सिलेक्शन लेके प्लस करना है। इस सेल का भी नाम यहाँ पे आ चुका है डी सिक्स। एंड then जब एंटर करते हैं तो आप देखते हैं इसका आंसर वन टू वन आ रहा है। अगर हम इस सेल पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ ये पता नहीं चलता कि इस सेल में हुआ क्या है, बट आप यहाँ फॉर्मूला बार पे देखेंगे तो आपको यहाँ दिखेगा C six plus D six, यानी कि सी सिक्स में जो लिखा हुआ रिकॉर्ड है और डी सिक्स में जो लिखा हुआ रिकॉर्ड है दोनों का सम होकर यहाँ पे 121 आया है। तो फॉर्मूला बार बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ आपको किसी भी सेल में फॉर्मूला अगर आप टाइप करते हैं, जो भी कैलकुलेशन आपने की है वो आपको यहाँ पे दिखाई देता है। और नेम बॉक्स के अंदर तो आपको इस सेल का पर्टिकुलर एरिया, जो भी आपने सेल सेलेक्ट किया है उसका नाम आपको यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे कोई एरिया है उसका नाम डिफाइन कर रखा है आपने तो उसका भी नाम आपको नेम बॉक्स के अंदर दिखाई देगा। सो ये बेसिक नॉलेज था जो कि आपको एक्सेल में काम करने से पहले आपको आनी चाहिए, क्योंकि अगर आप एक्सेल में डेटा एंट्री का काम कर रहे हैं तो ये सब बेसिक नॉलेज आपको नहीं है तो काम करने में बहुत सारी परेशानी हो सकती है। सो यहाँ पे हम डायरेक्ट आ जाते हैं डेटा एंट्री के ऊपर। जैसे कि मैंने कहा कि डेटा एंट्री का मतलब होता है कि हार्ड कॉपी के अंदर लिखे हुए इंफॉर्मेशन को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करना। और सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करने का मतलब है कि एक सॉफ्टवेयर है, उसके अंदर आपको उस फाइल में लिखे हुए इंफॉर्मेशन को लिखना है, उसे ऐड करना है उस सॉफ्टवेयर में। अगर आप ये काम करते हैं तो उसको आप Data entry कहोगे। अभी फिलहाल अगर मैं बात करूं कि एक सॉफ्ट कॉपी में लिखने का क्या प्रोसेस होता है, तो आप देखें यहाँ पे एक्सेल सीट में हमारे पास कॉलम्स तो बनी हुई है ही। मान लीजिए किसी एक पर्टिकुलर स्टूडेंट का मुझे इन्फॉर्मेशन रखना है। एक स्टूडेंट है जो एडमिशन लिया एक स्कूल के अंदर और उसने उनका नाम, उनका फादर नेम, उनका डेट ऑफ बर्थ, उनका एड्रेस, मोबाइल नंबर, ये सब हमें उनका इन्फॉर्मेशन हमें ऐड करनी है। हमारे पास बहुत सारे फॉर्म्स आते हैं स्टूडेंट्स के, उनमें बहुत सारे स्टूडेंट के इन्फॉर्मेशन रहती हैं और उन सभी इन्फॉर्मेशन को हमें एक्सेल में ऐड करना है, यानी कि हमें Data entry करना है। तो मैं आपको बता दूं यहाँ कि सबसे पहले एक स्टूडेंट का सेक्शन होता है या फिर जो भी आप कैटेगरी आप बनाना चाहते हैं वो आप बनाने के लिए सबसे पहले हेडिंग देते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए मैं टेंथ क्लास के स्टूडेंट के इन्फॉर्मेशन को एक्सेल में लिखना चाहता हूँ, यानी कि Data entry करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पे लिख दूंगा क्लास, राइट, क्लास, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टेंथ, ओके। और मैं यहाँ पे स्कूल का भी नाम दे देता हूँ, लाइक यहाँ पे मैंने लिख दिया दिल्ली पब्लिक स्कूल। अब मैं यहाँ पे स्टूडेंट के रिकॉर्ड ऐड करूंगा, कैसे, तो सो देखिए स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड को ऐड करने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे सीरियल नंबर लिख देता हूँ। तो सीरियल नंबर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ एंड उसके बाद आप यहाँ पे स्टूडेंट के नेम लिखने वाले हो, तो मैं यहाँ पे नेम टाइप कर देता हूँ। देखो यहाँ पे जब मैं किसी सेल में लिखता हूँ और आगे बढ़ता हूँ तो उसके लिए मैं प्रेस करता हूँ कीबोर्ड में टैब। जैसे मैं टैब बटन को प्रेस करूंगा तो वो एक सेल आगे जंप करेगा, ठीक है। एंड उसके बाद अगर मैं शिफ्ट के साथ फिर अगेन टैब बटन को प्रेस करूंगा तो वो बैक आएगा, जैसे वो आगे जा रहा था वैसे वो बैक भी आएगा। अब देखिए यहाँ पे हमने सीरियल नंबर, नेम और फादर नेम, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एड्रेस, और यहाँ आप मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, ठीक है। और इसी तरह से यहाँ पे मैं ईमेल भी यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। सो यहाँ पे मैंने इन सभी रिकॉर्ड को टाइप कर लिया, यानी ये हमारा जो फील्ड नेम है वो स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड होंगे और उन सभी रिकॉर्ड को हमें यहाँ पे लिखना भी है। अभी आप देख रहे हैं कि इस रिकॉर्ड को जो मैंने लिखा है इसमें कुछ फील्ड नेम ऐसे हैं जो दिख नहीं रहे। यहाँ पे फादर नेम लिखा हमने, बट यहाँ पे फादर नेम एंड दिख रहा है, यहाँ पे नेम प्रॉपर दिख नहीं रहा। उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए इस कॉलम के इस सेल में क्लिक करेंगे, इस कॉलम के यहाँ आप जो कॉलम लाइन दिख रहे हैं ना, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, डबल क्लिक करना है। अब इस लाइन पे जब डबल क्लिक करते हो तो ऑटोमेटिकली जो आपके कॉलम का फील्ड नेम है उस हिसाब से वो अरेंज हो जाता है। अब मान लो यहाँ पे मैं ईमेल एड्रेस टाइप कर देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे ईमेल एड्रेस में यहाँ लिख देता हूँ, तो ईमेल एड्रेस में आप देखेंगे एड्रेस दूसरे सेल में चला गया। इनको अगर आप चाहते हैं इस कॉलम का साइज इंक्रीज करें तो उसके लिए आपको इस कॉलम के लाइन के ऊपर कर्सर रखना पड़ेगा, उसके बाद माउस का लेफ्ट क्लिक करके आगे ले जाना है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि आगे ले जाएंगे तो कॉलम का साइज ऑटोमेटिक इंक्रीज हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कई दफ़ा ये होता है कि आपको इस कॉलम का साइज इंक्रीज नहीं करना, जितना है उतना ही रखना है, जैसे कि इतना मुझे रखना है। तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे सिंपल एक रैप टेक्स्ट का ऑप्शन आता है। जैसे आप, मैं आपको बताऊं, यहाँ ईमेल एड्रेस के सेल पे क्लिक करते हैं और अगर आप इस सेल में दो वर्ड और अलग-अलग सेल में लिखा जा रहा है बट आप चाहते हैं कि एक ही सेल में आ जाए, तो उसके लिए आपको यहाँ पे रैप टेक्स्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। आप देखेंगे कि हमारा जो, अ, ईमेल एड्रेस दूसरे सेल में जा रहा था वो एक ही सेल में आ गया। आप इनका उल्टा भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि कॉलम का साइज इंक्रीज कर दें तो उसके लिए आपको यहाँ पे रैप टेक्स्ट पे दोबारा से क्लिक करना है एंड उसके बाद फिर से आपको यहाँ से आगे इस कॉलम का साइज इंक्रीज करना होगा। सो आप देखेंगे एक सेल में यहाँ पे दिख रहा है। एंड इसी तरह से आप इस रिकॉर्ड को प्रॉपर इस कॉलम बाय कॉलम अरेंज कर लीजिए। सो फाइनली हमने यहाँ पे इस रिकॉर्ड का जो कॉलम नेम है वो हमने ठीक कर लिया। अब हमें यहाँ पे इंफॉर्मेशन ऐड करना है। अब इंफॉर्मेशन क्या होगा, स्टूडेंट्स के नेम, उनके एड्रेस, उनके सभी डिटेल्स हम यहाँ पे टाइप करने वाले हैं। तो टाइप कैसे की जाएगी? सो देखिए हमें यहाँ पे सीरियल नंबर लिखना है। उसके लिए हमें क्या करना है, सिंपल यहाँ वन टाइप करते हैं एंड उसके बाद एंटर करते हैं, यहाँ पे टू टाइप करते हैं और उसके बाद आप इन दोनों सेल में लिखे हुए वैल्यू का सिलेक्शन लेते हैं। देखिए सिलेक्शन लेने के लिए आपका माउस लेफ्ट, माउस का, अ, लेफ्ट क्लिक करते हुए इसको नीचे, अ, ड्रैग करेंगे तो दोनों का सिलेक्शन यहाँ ऑटोमेटिक हो जाएगा। एंड उसके बाद आप इसे नीचे ड्रैग कर देंगे। राइट डाउन कॉर्नर में आप देखेंगे यहाँ पे कर्सर रखते हैं और नीचे ड्रैग करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये सीरियल नंबर यहाँ लिखा हुआ चला जाता है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे name, father name, address and बाकी सब डिटेल हमें ऐड करने हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ हम लोग नेम टाइप कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने लिख दिया राजेश। सो यहाँ पे मैं यहाँ इसका फादर नेम भी टाइप कर देता हूँ एंड उसके बाद हम यहाँ एड्रेस भी टाइप कर देते हैं और मोबाइल नंबर भी हमने यहाँ पे टाइप कर दिया। और आगे बढ़ने के लिए मैंने आपको बताया कि टैब बटन को प्रेस करते हैं तो टैब बटन प्रेस करते ही आगे हम यहाँ पे जा सकते हैं। और ईमेल एड्रेस यहाँ पे भी मैं टाइप कर देता हूँ, लाइक मैंने लिख दिया यहाँ पे यश राज। सो तो इस तरह से हमने ये सभी रिकॉर्ड टाइप कर लिया। अब देखिए ऐसे हम टाइप करते रहें तो बहुत टाइम लगेगा, यानी कि आप यहाँ पे लिखेंगे फिर टैब बटन को क्लिक करेंगे, फिर लिखेंगे, फिर टैब बटन को क्लिक करेंगे, तो मतलब बहुत टाइम लगता है ऐसे लिखने में। हम इनको शॉर्ट में लिखने के लिए फॉर्म बना लेते हैं और फॉर्म एक्चुअली बनाते नहीं है, वो एक्सेल में बाय डिफॉल्ट रहता है, बस उसे हमें एनेबल करना पड़ता है। तो मैं आपको बता दूं, फॉर्म के साथ अगर आप काम करते हैं तो Data entry का काम करना बहुत ही आसान हो जाता है। मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ फॉर्म कैसे एनेबल करते हैं, उससे हम कैसे Data entry का काम करेंगे। सो फॉर्म को ओपन करने के लिए आपको फाइल पे जाना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन पे जाना है। ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कस्टमाइज रिबन एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ड्रॉप बटन मिलता है और इस ड्रॉप बटन पे क्लिक करके आपको यहाँ ऑल कमांड पे क्लिक करना पड़ता है। जैसे आप ऑल कमांड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ बहुत सारे जो कमांड्स जो दिख नहीं रहे थे वहाँ पे वो दिखने लगेंगे। अब आपको यहाँ पे फॉर्म ढूंढना है। जो फॉर्म मैंने आपको बताया कि डेटा एंट्री करने के लिए बहुत आसान कर देता है, उस फॉर्म को आपको यहाँ पे ढूंढना है। ये अल्फ़ाबेट ऑर्डर में होता है, आप इसे एफ के साथ ढूंढेंगे तो आपको जल्दी से मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे फॉर्म लिखा हुआ है और ये हमारा फॉर्म वही है जिससे हम लोग डेटा एंट्री का काम करेंगे। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले तो कस्टमाइज रिबन पे जाकर यहाँ ऑल कमांड्स पे क्लिक किया, यानी कि ड्रॉप बटन पे क्लिक करके ऑल कमांड पे क्लिक किया। एंड उसके बाद हमने यहाँ पे इसे स्क्रॉल डाउन करते हुए आप देखिए नीचे में आते हैं और यहाँ हमें फॉर्म देखने को मिल जाता है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे फॉर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ जिस भी टैब के अंदर ऐड करना चाहते हैं उस टैब को ओपन कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पे होम, इंसर्ट, ड्रॉ अलग-अलग टैब के नेम हैं, आपको यहाँ होम टैब में ऐड करनी है तो होम टैब पे क्लिक कर लीजिए। एंड उसके बाद आपको जहाँ पर भी ऐड करनी है वहाँ क्लिक करके यहाँ एक न्यू ग्रुप पे जाना होगा और आपको एक नया ग्रुप बना लेना होगा। और इस ग्रुप का नाम आप चाहें तो कुछ भी रख सकते हैं। यहाँ पे रिनेम में जाएंगे और यहाँ ग्रुप का नाम जो भी रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद हमने यहाँ ओके बटन पे क्लिक कर लेना है। ये फॉर्म ऐड हो गया। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो फॉर्म आपका बना हुआ आ रहा है ना, आप इस फॉर्म को क्लिक करके इसे ऐड कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं फॉर्म ग्रुप के अंदर फॉर्म जो है वो ऐड हो गया है। एंड उसके बाद आप जैसे ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे होम टैब के अंदर फॉर्म का एक ग्रुप है और उसमें फॉर्म यहाँ ऐड हुआ नजर आ रहा है। अब हमें यहाँ पे इन रिकॉर्ड को ऐड करने के लिए, I mean data entry का काम करने के लिए आपको इन सभी रिकॉर्ड को सिलेक्ट करना होगा। जैसे कि आप name, father name, address, mobile number, email address, ये आपको ऐड करनी है। तो उसके लिए आपको इन सभी फील्ड का नाम सेलेक्ट करना होगा एंड उसके बाद इस फॉर्म पे क्लिक करना है। जैसे आप फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो यहाँ ऑलरेडी नेम लिखे हुए हैं वो आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पे नया रिकॉर्ड ऐड करना है तो उसके लिए आपको न्यू पे क्लिक करनी है। आप जैसे न्यू पे क्लिक करेंगे, आप, आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये ब्लैंक फॉर्म ओपन हो चुका है। इसमें आपको नेम, फादर नेम, एड्रेस ये सब कुछ टाइप करनी है। जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन टाइप कर दिया। उसके बाद आप जैसे एंटर करेंगे तो आप देखेंगे वो नया रिकॉर्ड ऑटोमेटिक ऐड हो गया। ये देखिए। फिर आप नया रिकॉर्ड को टाइप करने के लिए आप यहाँ पे नाम लिखेंगे, जैसे कि मैंने लिख दिया, और उसके बाद जैसे आप एंटर करते हैं तो आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली ऐड हो गया। तो इस तरह से आप डेटा एंट्री का काम कर सकते हैं। और ये फॉर्म आप यहाँ पे एक बार ही आपको ऐड करनी होती है, बार बार ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो एक तो ये प्रोसेस है, आपको डेटा एंट्री करने के लिए आपको सबसे पहले रिकॉर्ड लिखने पड़ते हैं। आप चाहें तो मैनुअली टैब बटन का यूज़ करते हुए रिकॉर्ड को टैप करेंगे, टैब फिर रिकॉर्ड टैप करेंगे, फिर टैब, इस तरह से आप काम करेंगे। और एक आसान ये है कि आसान एक मेथड है कि आप फॉर्म का यूज़ करके आसानी से रिकॉर्ड को ऐड करेंगे। तो दोनों ही केसेस में आपका काम बहुत ईजी होने वाला है। अब इस तरह से आप डेटा एंट्री का फर्स्ट स्टेप कंप्लीट करते हैं। एंड उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे बहुत सारा काम और भी होता है जिसमें आपको डेटा एंट्री के लिए ज़रूरी है। जैसे लाइक यहाँ पे हमने सीरियल नंबर लिखा, तो ये सब सीरियल नंबर आपको दिख रहा है और ये चीज़ आपको यहाँ पे नहीं आना चाहिए क्योंकि रिकॉर्ड तो हमने यहाँ तीन ही रिकॉर्ड फिल किया है ना, तीन रिकॉर्ड ही आना चाहिए। तो आपको यहाँ पे बता दूँ कि आप रिकॉर्ड यहाँ टाइप करते हैं और ऑटोमेटिकली यहाँ सीरियल नंबर आ जाता है तो कैसा होगा। जी हाँ, अगर आप यहाँ पे चाहते हैं कि सीरियल नंबर ऑटोमेटिक आए, जब रिकॉर्ड यहाँ पे फिल होगा तो ऑटोमेटिक सीरियल नंबर टाइप हो जाएगा, और ऐसा आप चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए सिंपल आप यहाँ पे लिखेंगे is equal to if and उसके बाद ब्रैकेट ऑन, उसके बाद आप इस नेम का सिलेक्शन ले लेते हैं, इज इक्वल टू देकर यहाँ दो बार इन्वर्टेड कॉमा देते हैं, शिफ्ट के साथ आप यहाँ इन्वर्टेड कॉमा देंगे, अगेन इन्वर्टेड कॉमा देंगे एंड कॉमा देकर अगेन इन्वर्टेड कॉमा दो बार देकर कॉमा देकर एंड अगेन यहाँ लिखेंगे रो। रो लेने के बाद आपको यहाँ पे ए वन लिखना है और ब्रैकेट ऑफ करना है और अगेन ब्रैकेट ऑफ करना है, और जैसे एंटर करेंगे तो ये देखिए सीरियल नंबर यहाँ पे देखने को मिल गया। एंड उसके बाद नीचे ड्रैग कर दीजिए तो ये देखिए वन टू थ्री आ रहा है, बाकी का किसी भी सेल में सीरियल नंबर नहीं आ रहा। वो ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें कोई रिकॉर्ड टाइप नहीं है। अगर मैं कल को यहाँ रिकॉर्ड टाइप करूँगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे उनका सीरियल नंबर देखने को मिल जाएगा। और देखिए यहाँ पे मैं लिख कर आगे जैसे बढ़ता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ चार ऑटोमेटिक आगे यानी कि सीरियल नंबर आ रहा है, और यहाँ पे मैं इसका पूरा नाम कंप्लीट टाइप कर देता हूँ। तो ये जो आपने एक डेटाबेस बनाया है इनको आपको डिजाइन भी करना होता है। आप यहाँ पे सिंपली इन सभी डेटाबेस का सिलेक्शन लेते हैं एंड उसके बाद आप यहाँ आप होम टैब में जाते हैं और सबसे पहले तो आपको यहाँ बॉर्डर देना है, तो उसके लिए आपको बॉर्डर्स पे क्लिक करना है, आपको उसके बाद यहाँ ऑल बॉर्डर पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे हमने बॉर्डर दे दिया, उसके बाद आपको यहाँ पे इस फील्ड में आपको डिजाइन भी देना है। जैसे लाइक यहाँ पे serial number, name, father name है, तो इनको डिजाइन करने के लिए मैं इनका सिलेक्शन ले लेता हूँ यहाँ से यहाँ तक। एंड उसके बाद यहाँ आपको करना क्या है, देखिए होम टैब के अंदर ये जो होम टैब है इसके अंदर आपको ये डिजाइन देने के लिए आप कलर दे दीजिए, इसके बैकग्राउंड में आप यहाँ से कलर सेलेक्ट करके अप्लाई कर दीजिए, ये देखिए। एंड उसके बाद आप यहाँ पे एंड यहाँ पे आपको जो है बोल्ड कर दीजिए। तो इस तरह से ये हमारा फील्ड ऐसा दिखने लगेगा। एंड उसके बाद आप यहाँ पे जो हेडिंग दिए हुए हैं अब इनको भी सेलेक्ट करके यहाँ तक आप सेलेक्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद आप यहाँ इसे मर्ज कर दीजिए। ये देखिए मर्ज एंड सेंटर का ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर से आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे रिकॉर्ड मर्ज हो गया। एंड उसके बाद इसको आप थोड़ा आप साइज में इंक्रीज करके आप इसे सेंटर कर सकते हैं। ये देखिए इसको भी आप बोल्ड कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने एक डेटा एंट्री के लिए जो डिज़ाइन है वो भी आपने कर लिया और रिकॉर्ड को टाइप करने का प्रोसेस तो हमें मालूम हो ही गया है। हम चाहें तो मैनुअल भी टाइप कर सकते हैं या फिर हम चाहें तो फॉर्म की मदद से भी इसे टाइप कर सकते हैं। तो डेटा एंट्री में और भी चीज़ें हैं। अगर मान लीजिए आपको डेटा एंट्री करने के वक्त कुछ रिस्ट्रिक्शंस यानी कि कुछ कंडीशंस आपको देने हो तो आप कैसे दोगे? जैसे कि अगर आप यहाँ पे मोबाइल नंबर आप टाइप कर रहे हैं तो मोबाइल नंबर अगर टेन डिजिट्स का ना हो तो ये एक्सेप्ट ना करें। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें टोटल टेन डिजिट्स हैं, ठीक है, और अगर यहाँ अगर कोई आ, कम नंबर का मोबाइल नंबर टाइप करेगा तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा।
ऐसा हम चाहते हैं। अभी फ़िलहाल तो ये एक्सेप्ट हो रहा है क्योंकि इसमें कोई भी कंडीशन हमने दिया ही नहीं है। हाँ, अगर आप चाहते हैं कंडीशन यहाँ पे दे, क्योंकि डेटा एंट्री में गलती होते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ता है। हम डेटा एंट्री को प्योरली परफेक्टली करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि ये गलती ना हो तो उसके लिए आपको यहाँ पे वैलिडेशन यूज़ करना पड़ता है। यहाँ पे अगर कुछ कंडीशन देना चाहते हैं और कुछ यहाँ पे वैलिडेशन करना चाहते हैं तो सिंपल आप यहाँ कॉलम का सिलेक्शन लेते हो और उसके बाद आप यहाँ पे ये कंडीशन देने के लिए कि इस सेल में जो भी नंबर लिखा जाएगा उसका लेंथ टेन डिजिट्स ही होना चाहिए, टेन डिजिट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ना ही कम होना चाहिए। तो उसके लिए आप इनका सिलेक्शन लेते हो एंड उसके बाद यहाँ एक डेटा टैब का ऑप्शन आता है, इसमें आप जाएंगे और यहाँ एक ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं जिसका नाम है डेटा वैलिडेशन। अब जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक फॉर्म सा ओपन हुआ नजर आता है। इसमें आप देख रहे हैं कि ड्रॉप मेन्यू का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। इस ड्रॉप मेन्यू पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे टेक्स्ट लेंथ के ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पे आप क्लिक करते हैं एंड उसके बाद आपको यहाँ पे डेटा एक ड्रॉप बटन के ऑप्शन में जाना है और यहाँ आपको सिलेक्ट करना है इक्वल टू। आप यहाँ पे जाने के बाद टेक्स्ट लेंथ में आप लिखेंगे टेन, क्योंकि आप जानते हैं कि मोबाइल नंबर में टेन डिजिट्स ही होता है, टेन डिजिट से ज़्यादा नहीं करना है, ना ही टेन डिजिट से कम करना है। सो, हमने यहाँ पे टेन लिया इक्वल टू, तो यहाँ पे हमने दे ही दिया है एंड उसके बाद ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। अब आप यहाँ पे कोई भी नंबर लिखते हैं और उसके लेंथ अगर टेन डिजिट से कम होंगे तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। ये देखिए इस तरह का मैसेज आ रहा है। और यहाँ पे आप टेन डिजिट्स का आप लिखते हैं तो फिर वो मैसेज नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे मैंने सेवन एट नाइन टेन और टेन डिजिट्स का मोबाइल नंबर टाइप कर दिया और जैसे एंटर करेंगे तो वो एक्सेप्ट हो गया। तो ये एक वैलिडेशन आपने फील किया। अगर आप मान लो किसी भी सेल में आप लिखते हो कोई भी वैल्यू और वो टेन डिजिट से ज़्यादा है तो पर भी वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। सो, इस तरह से आप यहाँ पे वैलिडेशन यूज़ कर सकते हो। कई बार क्या होता है कि जब आप डेटा एंट्री करते हैं तो यहाँ एक टेबल आपने बना रखा है, उसमें रिकॉर्ड ऑलरेडी टाइप की हुई है और अगर आपको ये कहा जाए इसमें एक नया फील्ड ऐड करना है, ठीक है, यहाँ पे एक, एक फील्ड ऐड करना जिसमें रोल नंबर लिखा जाएगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पे सिंपली इस सेल पे क्लिक करके रखना है एंड उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट प्लस बटन का यूज़ करना है। कीबोर्ड में कंट्रोल शिफ्ट प्लस बटन का यूज़ करेंगे तो यहाँ एक पॉपअप विंडो एनेबल हुआ नजर आएगा। इसमें आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। देखिए इंटायर कॉलम का ऑप्शन है, सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे एंड ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि एक नया कॉलम इंसर्ट हो गया। इसमें हम चाहें तो रोल नंबर यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। अब कई दफ़ा ये है कि आपको ये कॉलम हटाना भी है, कई कई बार अगर मान लो ये रोल नंबर यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया, राइट, यहाँ पे मैंने रोल नंबर टाइप कर दिया, ठीक है, ये देखिए अब अगर मान लो किसी वजह से इस कॉलम को मुझे डिलीट करना हो, है ना, अगर इस कॉलम को मुझे हटाना हो, रोल नंबर मुझे रखना ही नहीं है, तो उस केसेस में हम लोग यहाँ पे करते क्या, कंट्रोल माइनस बटन को यूज़ करते हैं। कीबोर्ड में आपको कंट्रोल माइनस बटन को यूज़ करना है। आप देखेंगे फिर से वही पॉपअप विंडो एनेबल होता है और इसमें आपको डिलीट का एक पॉपअप विंडो एनेबल हुआ नजर आ रहा है और इसमें आपको इंटायर कॉलम को क्लिक करके नीचे में सबसे लास्ट वाला ऑप्शन इसको क्लिक करके आप ओके बटन को क्लिक करेंगे तो ये कॉलम यहाँ से डिलीट हो जाएगा। सो देखिए, हमें बार बार पॉपअप विंडो पे जाकर बटन को क्लिक करना पड़ रहा है। क्या हो कि अगर मैं यहाँ बटन को क्लिक करूँ ऑटोमेटिकली कॉलम इंसर्ट हो जाए। उसके लिए आपको यहाँ पे इस कॉलम के आगे कर्सर रखना है। जाहिर सी बात है, देखिए यहाँ पे इस कॉलम, ये यहाँ पे कॉलम मुझे चाहिए, नेम और फादर नेम के बीच में मुझे कॉलम चाहिए, तो मैं यहाँ पे फादर नेम का जो कॉलम नेम है ना उसको क्लिक कर लूँगा, यानी कि डी को मैं क्लिक कर लूँगा। डी पे मैं क्लिक करता हूँ तो आप देखते हैं कि पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाता है। एंड उसके बाद आप कंट्रोल शिफ्ट और प्लस बटन को क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली एक कॉलम इंसर्ट हो गया। अब की बार यहाँ पे कोई पॉपअप विंडो एनेबल हुआ नजर नहीं आया। और अगर आप डिलीट भी करना चाहते हैं तो कंट्रोल सॉरी पहले तो आप इस कॉलम का सिलेक्शन ले लीजिए। सिलेक्शन लेने के लिए आप यहाँ पे डी कॉलम यानी जो भी कॉलम है उस कॉलम के नेम के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वो कॉलम पूरा सेलेक्ट हो जाता है। एंड उसके बाद कंट्रोल के साथ माइनस बटन को क्लिक करते ही ये कॉलम यहाँ से डिलीट हो जाएगा बिना कोई पॉपअप विंडो के, बाय डिफॉल्ट ये ये डिलीट हो जाता है। सो देखिए यहाँ और भी बहुत सारे काम है डेटा एंट्री के लिए जो मैं आपको बताना चाहूँगा। कई दफ़ा क्या होता है कि आपको एक नया सीट लेना होता है, जैसे कि यहाँ पे टेंथ क्लास का हमने स्टूडेंट्स रिकॉर्ड हमने बनाए हुए हैं। अब हमें यहाँ पे इलेवेंथ क्लास का भी एक ऐसा ही एक टेबल फॉर्मेट बनाना है, उसमें भी रिकॉर्ड लिखने हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए उसके लिए सबसे पहले तो एक नया सीट लेना होगा, क्योंकि हमें एक नया सीट पे एक नया पेज पे काम करना है और ये टेंथ क्लास का रिकॉर्ड है और हम चाहें तो वैसे यहाँ पर भी टाइप कर सकते हैं, बट हमें एक नया ही पेज बनाना है। उसके लिए हम लोग यहाँ पे आप देखते हैं कि एक नया सीट लेने के लिए, एक नया पेज लेने के लिए इस बटन पे क्लिक करते हैं जिसका नाम है न्यू सीट। ये देखिए प्लस का बटन यहाँ पे दिखता है और जैसे इस प्लस बटन पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक सीट, यहाँ पे सीट टू के नाम से देखने को मिलता है और इसमें हमें अपना काम करना है। और जैसे कि मैं आपको बता दूं, हमने यहाँ पे टेंथ क्लास के जो रिकॉर्ड बनाए हैं इनमें हमने इतनी मेहनत की है, इनमें डिज़ाइन दिया है, इनमें मर्ज किया है, कॉलम का साइज आगे पीछे हमने इंक्रीज किया है। तो ऐसे हमें दोबारा से यहाँ पे टेंथ इलेवेंथ क्लास का करना पड़ेगा। जी नहीं, अगर आप यहाँ पे आपको बता दूँ ऐसे काम करने के लिए आपको सिंपली इन सभी रिकॉर्ड का सिलेक्शन लेना है, क्योंकि आप चाहते हैं कि जो इलेवेंथ क्लास का जो रिकॉर्ड होगा इस सीट के अंदर वो बिल्कुल टेंथ क्लास के जैसे ही बनना चाहिए, डिजाइन ऐसा ही हो। तो उसके लिए आपको यहाँ पे इस रिकॉर्ड का सिलेक्शन लेना पड़ेगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कंट्रोल प्लस सी बटन को प्रेस करना है। कंट्रोल सी का मतलब है कॉपी आप कर, कॉपी करना, और कॉपी आप करने के बाद आप यहाँ आप देखेंगे सीट टू है, सीट टू पे जाएंगे और यहाँ पे आप फर्स्ट सेल में कर्सर रख लीजिए एंड उसके बाद alt H V W press कीजिए।
ऑल्ट एच वी डब्ल्यू, तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली जो हमारा रिकॉर्ड है उस सीट में जो लिखा हुआ था वो सभी एज इट इज़ यहाँ आ चुका है। हमें यहाँ इलेवेंथ क्लास के रिकॉर्ड बनाने हैं तो यहाँ हमें टेंथ को हटाकर इलेवन करना पड़ेगा, बाकी सभी रिकॉर्ड एज इट इज़ होगा, इसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती है, तो हम उसके लिए कुछ भी नहीं करेंगे और एंटर कर देंगे। एंड उसके बाद आप यहाँ देखेंगे नेम के बाद जो एड्रेस से रिलेटेड सभी रिकॉर्ड है इनको हम यहाँ से हटा देंगे क्योंकि हमें इलेवेंथ क्लास के रिकॉर्ड फिल करने हैं। इसके लिए भी हम यहाँ पे इस फील्ड का सिलेक्शन लेंगे। अभी फ़िलहाल हमने सीरियल नंबर के लिए ऑलरेडी फॉर्मूला टाइप किया हुआ है, वो टाइप यहाँ पे ऑलरेडी आया हुआ है और हमें यहाँ सीरियल नंबर लिखना ही नहीं है, ऑटोमेटिक आएगा। हमें यहाँ पे इलेवेंथ क्लास का जो रिकॉर्ड है वो हमें टाइप करना है, उसके लिए फील्ड का सिलेक्शन लेंगे यहाँ पे। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे जो मैंने फॉर्म ऐड किया है, जैसे कि होम टैब के अंदर हमने यहाँ पे फॉर्म जो ऐड किया है इसको सिलेक्ट करके जैसे हम क्लिक करेंगे ना तो आप देखेंगे ये फॉर्म यहाँ पे दिखने लगेगा। ये देखिए इसमें हमें नेम, फादर नेम, बाकी सभी रिकॉर्ड टाइप करना है, तो मैं यहाँ पे जल्दी से टाइप कर देता हूँ। ये एड्रेस टाइप करने के बाद आप जैसे एंटर करेंगे तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये रिकॉर्ड ऐड हो गया है। इसी तरह से और भी आप रिकॉर्ड टाइप कर सकते हैं। सो देखिए यहाँ पे हमने ये जाना कि कैसे डेटा एंट्री के लिए हम लोग डेटा को एक सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करते हैं। एक एक्सेल सीट में आप जब भी कोई रिकॉर्ड ऐड करते हैं तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कैसे आप उस रिकॉर्ड को ऐड करेंगे, तो ये तो हमने समझ लिया है। एंड इसमें और भी बहुत सारी बातें हैं और उन सभी रिकॉर्ड को ऐड करते हुए उसमें फॉर्मेटिंग करते हुए हमें काम करना है, तो वो भी चीज़ें हमें यहाँ पे सीखनी पड़ेगी। सो देखिए यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप किसी भी टेबल के अंदर कोई ऐसा रिकॉर्ड टाइप कर रहे हैं जिसके अंदर आपको अमाउंट लिखना है, रेट लिखना है, कैलकुलेशन करनी है, तो वो आप कैसे करेंगे। तो आप देखिए ये भी चीज़ें आपको सीखनी पड़ेगी। मैंने यहाँ पे इस टेबल को ऐसे डिजाइन करके रखा हुआ है और इसमें हमें रिकॉर्ड ऐड करनी है, यानी कि हमें डेटा एंट्री करनी है। तो मैं यहाँ पे पर्सन का नाम लिखता हूँ, जैसे कि मैंने लिख दिया रमेश, ठीक है, और यहाँ पे रेट लिखता हूँ, जैसे कि मैंने लिखा 14%। तो मैं 14 लिखने के बाद परसेंटेज ऐड करने के लिए मैं क्या करूँगा, शिफ्ट के साथ यहाँ आप कीबोर्ड में 5 का बटन जो परसेंटेज का सिंबल होता है ना उसको आप सिलेक्ट करते हैं। शिफ्ट को होल्ड रखना है और उसके बाद 5 बटन को क्लिक करेंगे, यानी कि परसेंटेज सिंबल की को प्रेस करेंगे तो ये परसेंटेज आ जाता है लिखा हुआ, ठीक है। एंड अमाउंट आगे लिखते हैं आप, यहाँ पे मान लो thirty two thousand five hundred rupees है तो वो आप यहाँ पे टाइप करते हैं। ईयर यहाँ पे मैंने लिख दिया यहाँ पे 2 ईयर। देखिए अगर आप परसेंटेज आप यहाँ इस सेल में ऑटोमेटिक दिखाना चाहते हैं कि अगर कोई भी नंबर यहाँ पे कोई टाइप करेगा, अगर मान लो 10 टाइप करता है तो यहाँ परसेंटेज ऑटोमेटिक लिखा हुआ आ जाना चाहिए। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं इन सभी सेल का सिलेक्शन आपको लेना होगा एंड उसके बाद आपको यहाँ आप देखेंगे होम टैब है, इसके अंदर नंबर्स का ग्रुप बना हुआ है, इसके ड्रॉप बटन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेगा। इसमें आपको परसेंटेज सेलेक्ट कर लेना है। आप देखिए यहाँ परसेंटेज का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करते हैं तो परसेंटेज ये फॉर्मेट यहाँ अप्लाई हो जाएगा। और जब भी आप कभी टाइप करेंगे ना कोई भी नंबर तो ऑटोमेटिक परसेंटेज लिखा हुआ आ जाएगा, आपको परसेंटेज लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, अगर आप यहाँ पे ये कहना चाहते हैं, ये देख रहे हैं कि डबल जीरो लिखा हुआ ऑटोमेटिक आ रहा है तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इन केस आप हटाना चाहते हैं तो उसके लिए भी ऑप्शन बना हुआ है, यहाँ आप देख सकते हैं ये जो जीरोस का बटन है ना, आप इसको क्लिक करेंगे डिक्रीज डेसिमल, तो ये जीरो यहाँ से हट जाएगा। तो ये आप ऐड और कभी भी हटा भी सकते हैं, ऐड भी कर सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ज़ीरो ऐड रहने दीजिए, क्योंकि जब भी आप कोई परसेंटेज टाइप करेंगे तो उसमें डेसिमल वैल्यू भी तो होगा। आप डेसिमल वैल्यूज़ यहाँ पे देख रहे हैं, बट अगर आपने इनका डेसिमल वैल्यू हटा दिया, मान के चलो यहाँ से डेसिमल वैल्यू मैं हटा देता हूँ, ठीक है, यहाँ इसका सिलेक्शन लिया और यहाँ से डिक्रीज डेसिमल पे क्लिक कर दिया, तो ऐसे में आप कोई भी नंबर टाइप करेंगे तो उसमें डेसिमल वैल्यूज़ आपका आएगा तो वो दिखेगा ही नहीं, तो इससे प्रॉब्लम है। तो आप चाहते ऐसा है कि डेसिमल वैल्यू जब मैं लिखूं तो वो दिखे, तो ऐसे केसेस में आपको यहाँ पर डेसिमल वैल्यूज़ का जो डिजिट्स है वो हटाना नहीं है, बल्कि रहने देना है। और कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैलकुलेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जनरली हमारा रेट फॉर्मेट यहाँ इस तरह का ही हमारा रेट, रेट फॉर्मेट ऐसे ही होता है। तो सो सिंपल है। तो मैं यहाँ पे आपको बताया कि कैसे आप रेट ऐड करते हैं। ठीक इसी तरह से अगर आप अमाउंट की बात करें तो अमाउंट फील्ड में भी हमारा यहाँ पे अमाउंट का जो सिंबल है, करेंसी सिंबल है, वो ऐड होना चाहिए, कॉमा डेसिमल फॉर्मेट होना चाहिए। तो ऐसा केस करने के लिए, ऐसा फॉर्मेट बनाने के लिए आपको कॉलम का सेल सेलेक्ट करना पड़ेगा, जहाँ पे आप जो अमाउंट टाइप करेंगे वहाँ फॉर्मेट अप्लाई होगा, उसका एरिया सेलेक्ट करना पड़ेगा ना, तो उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए पहले। एंड उसके बाद आप यहाँ पे जनरल के ड्रॉप बटन पे क्लिक कर लीजिए। एंड उसके बाद आपको यहाँ करेंसी सिंबल पे क्लिक करना पड़ेगा। आपको जैसे करेंसी सिंबल पे क्लिक करेंगे ना तो ये आप देखेंगे डेसिमल और कॉमा में जो अमाउंट फॉर्मेट है वो आ गया, पर करेंसी सिंबल डॉलर में आ रहा है। हमारे इंडिया में करेंसी सिंबल रुपीज़ चलता है, तो रुपीज़ का यहाँ पे सिंबल आना चाहिए। ये भी फॉर्मेट हम यहाँ पे दिखाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ इसी करेंसी के ड्रॉप बटन पे क्लिक करना है और नीचे में सबसे लास्ट ऑप्शन जो आप देख रहे हैं यहाँ पे मोर नंबर फॉर्मेट्स का जो बटन आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ आपको एक नया पॉपअप विंडो एनेबल हुआ नजर आएगा और इसमें आपको सेलेक्ट करना है, सिंबल बटन पे क्लिक करना है। जो सिंबल आपको यहाँ पे दिख रहा है ना, इसके ड्रॉप मेन्यू पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको इंडियन करेंसी सिंबल जो है वो आपको सर्च कर लेना है। आप देखेंगे नीचे ट्रैक करते हुए तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए ये हिंदी इंडियन करेंसी सिंबल है, इसको आप क्लिक करते हैं और ओके करते हैं तो आप देखेंगे इंडियन करेंसी सिंबल भी आ गया, कॉमा और डेसिमल वैल्यू भी आ गया। अब कभी भी आप यहाँ अमाउंट टाइप करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली आपका वहाँ पे करेंसी भी आएगा, डेसिमल और कॉमा सेपरेटेड हुआ आएगा। ये काफ़ी अच्छा है, इस तरह से आप अमाउंट को डिनोट कर सकते हैं, फॉर्मेट को दिखा सकते हैं।
और हाँ, एक चीज़, जब भी आप किसी एक्सेल सेल में कुछ लिखते हैं ना तो यहाँ पे हैशटैग का फॉर्मेट देखने को मिलता है। कई दफ़ा हमें लगता है कि यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो गया, बट कई दफ़ा ऐसा हमें तभी देखने को मिलता है जब हमारा वो सेल छोटा रहता है और उसमें लिखा हुआ वैल्यू ज़्यादा बड़ा रहता है। तो उस केसेस में हम लोग यहाँ पे कॉलम का साइज को इंक्रीज कर देते हैं। यहाँ से कॉलम का साइज इंक्रीज करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली हमारा रिकॉर्ड प्रॉपर अरेंज हुआ आ जाएगा और रिकॉर्ड दिखने लगेगा। तो इस तरह से आपका ये रिकॉर्ड यहाँ पे टाइप की जाएगी और इस तरह से काम करेंगे। और यहाँ पे हमारा ईयर था, तो ईयर में हम यहाँ पे क्या चाहते थे कि जैसे कि यहाँ पे टू ईयर लिखा हुआ आ जाए, है ना, इस तरह से। तो ये कैसे होगा, मैं इसको बताने के लिए सबसे पहले तो मैं आपको कहना चाहूँगा इस कॉलम का सिलेक्शन ले लो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इन सभी सेल का सिलेक्शन ले लेता हूँ एंड उसके बाद मैं यहाँ पे इस ड्रॉप बटन पे क्लिक करता हूँ। आप देखेंगे इस ड्रॉप बटन पे क्लिक करके यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे अमोर नंबर फॉर्मेट। इसके बाद आपको जाना है यहाँ पे कस्टम। और देखो ये बार-बार अगर आप इस तरह का काम कर रहे हैं तो बार-बार आपको ड्रॉप बटन पे क्लिक करना पड़ता है, बट इसका शॉर्टकट भी है। आप चाहें तो यहाँ पे इनका शॉर्टकट यूज करने के लिए कंट्रोल के साथ वन बटन को प्रेस करेंगे, कंट्रोल वन, कीबोर्ड में कंट्रोल वन को क्लिक करते ही आप देखेंगे सेल फॉर्मेट सेल का जो पॉपअप विंडो है वो एनेबल हुआ नजर आता है। इसमें आपको जाना है कस्टम। कस्टम पे जाने के बाद आपको यहाँ पे टाइप में जनरल को हटाना है। ये देखिए जनरल लिखा हुआ है ना, इसको आप हटा देंगे एंड उसके बाद आप यहाँ पे टाइप करेंगे हैशटैग एंड स्पेस देकर इन्वर्टेड कॉमा में आप लिख देंगे ईयर, ठीक है। अब जैसे इन्वर्टेड कॉमा में ईयर लिखते हैं उसके बाद ओके करते हैं तो आप देखेंगे इन सभी सेल में ईयर लिखा हुआ आ जाएगा। मैं यहाँ पे इस फील्ड का नाम चेंज कर देता हूँ, जैसे कि मैं टाइम लिख देता हूँ, ठीक है। एंड अब अगर आप यहाँ पे, ठीक है, एंड देखिए यहाँ पे इस सेल में अगर कोई भी नंबर लिखते हैं, कोई भी आप ईयर नंबर आप टाइप करते हैं तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे ईयर लिखा हुआ आ जाता है। हम यहाँ पे ईयर टाइप नहीं कर रहे हैं बल्कि ये ऑटोमेटिक आ रहा है। तो इस तरह से आप ये Data entry के लिए इस फॉर्मेट को अप्लाई कर सकते हैं और आपका Data entry बहुत ही फास्टली हो जाएगा, फास्ट आप काम करने लगेंगे। अब यहाँ पे देखिए मैं इसका कैलकुलेशन करना भी सिखा देता हूँ। सो देखिए यहाँ पे फील्ड नेम जो है टोटल, टोटल अमाउंट मैंने बना रखा है, बट मैं यहाँ पे इंटरेस्ट फाइंड करना चाहता हूँ। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, is equal to rate select करेंगे एंड मल्टीप्लाई, और यहाँ अमाउंट सेलेक्ट करेंगे एंड उसके बाद फिर अगेन मल्टीप्लाई का सिंबल, यानी जो स्टार बटन होता है ना हमारे कीबोर्ड में, उसको आप शिफ्ट के साथ प्रेस करते हैं तो वो स्टार लिखा हुआ आ जाता है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे अलग-अलग सेल का सिलेक्शन लेके उन्हें मल्टीप्लाई करके एंटर करना है। तो आप देखेंगे वो अमाउंट यहाँ पे फाइंड हो गया और इसको नीचे ड्रैग कर देंगे, नीचे इसे ड्रैग करते हैं तो ऑटोमेटिक सबका फाइंड हो जाता है, सभी अमाउंट यहाँ पे फाइंड हो जाते हैं। यहाँ अगर डबल क्लिक करते हैं तो पर भी ये फाइंड हो जाता है। और यहाँ आप टोटल अमाउंट है, यहाँ पे मैं ले देता हूँ इंटरेस्ट।
ठीक है, इंटरेस्ट अमाउंट, ओके। सो तो ये एक सिंपल फॉर्मेट है, अब इस तरह से आप बना सकते हैं और उसमें कैलकुलेशन भी कर सकते हैं। सो, मैंने यहाँ पे आपको बताया कि कैसे आप नंबर फॉर्मेट का भी यूज़ कर सकते हैं। आप Data entry का काम कर रहे हैं तो नंबर फॉर्मेटिंग का भी यूज़ करना आपको आनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे हम कई दफ़ा ऐसा है कि कई बार हम लोग क्या करते हैं, रिकॉर्ड को चेकिंग करते हैं, चेक करते हैं, एनालाइज करते हैं, रिकॉर्ड देखते हैं कि कितना आया कितना नहीं आया, कौन सा रिकॉर्ड कितना है। तो उस केसेस में हम ऐसे ड्रैग करते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, इस रिकॉर्ड को फिल करके मैं अभी इस रिकॉर्ड को नीचे ड्रैग कर देता हूँ सबको, ताकि मैं आपको वो ड्रैग करना बता सकूँ। सो, अगर आप चाहते हैं कि इस फील्ड नेम को फ्रीज कर दें, यानी कि जब हम इसको ऊपर नीचे ड्रैग करें तो फ्रीज होते ही वो ऊपर नीचे ड्रैग ना हो, है ना, फील्ड नेम हमारा एज इट इज ऐसे इस पोजीशन पे रहे हमेशा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कर्सर रखेंगे, फील्ड नेम के नीचे कर्सर रखेंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे व्यू टैब पे जाना है। व्यू टैब पे जाने के बाद आपको फ्रीज पैन पे जाना है और यहाँ पे फ्रीज पैन पे के बटन पे क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे कि जब आप इसे नीचे अप डाउन करते हैं तो वो फील्ड फ्रीज हो जाता है, अब अप डाउन वो नहीं होता। इससे हमारा रिकॉर्ड को देखना, उसको एनालाइज करना बहुत ईजी हो जाता है। सो, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए और लोगों तक शेयर करिए। नए वीडियोज़ की जानकारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।